एक साफिन ओनलोब दोस्तों आप लोग का स्वाहगत है остав के इंदर आज वीडियो के इंदर में आप लोगों को तीन चीजेन बताने माले थीन के बहुत इम्पोर्तेंट होने वाली है एक आप लोग को हिती। चीजे पता होनी चाहिए और यह बहुत काम की है आप लोगों का समय भी बचेगा और सेक्यूरिटी भी बड़ी तो जो सबसे पहली चीज जो ज्यादा तर होता है लोगों के साथ पहली चीजी होती है कि अगर आपका फोन पानी के अंदर गिर जाए तो आप लोग क्या यारफ विद्यान ये आप जो 3 काम करने है ठीक है बल्कुल द्यान से पहले और कि नृट्री सीज एक कपड़े से नहीं और फिर उसके बाद भी में और उसके अंदर पानी होगा वो कोटन सोख लेगा ठीक है उसके बाद फिर आपको तीसरा काम यह करना है अगर फिर भी आपका फोन सही ना हो तो चावल के डिब्दे के अंदर उसको पूरा पेक कर देना चावल से भर देना और उसको 5-6 गंडे के छोड़ देना आपका फोन स्टार्ट हो जायागा 100% हो जाए दूसरी है जो कि बहुत ज़्यादा काम आते हैं और मैं खुद इसको मैंने किया है तो जब यह कोई नया चार्जर लेकर आते हैं या फिर चार्जर का जो वायर होता है वह आगे से तूट जाता है आपको पता है कि आगे जो मेन आगे का मैंन वायर होता है वहां से तूट जाता है जहां से हम फोन को लगाते हैं तो या तो या तो उसका वायर तूट जाता है या फिर वायर वहां से सुतार वगरा दिखने लग जाते हैं तो उसको सही किसे करें लोग जब मैंने अपना फोन खरी जाता तो उस वक्त ही मैंने आगे वाला हिस्सा होता है जहां से हम चार्जिंग पॉइंट होता है वहां पर आप लोगों को एमसिल लगा देनी एमसिल जो आतीन अनल वगरा सही करने की वहां से आपको इतना सा टुकड़ा देना है और आपको एमसिल लगा देनी जब वो टाइट हो जाए पूरी तरह से उसके बाद आप इसको यूज कर सकते हैं इससे यह होगा कि आपका जो चार्जर है वो कभी भी मतलब तीन से चार साल क्या लाइफ टाइम चलने वाला है एक बार लागा निसके बाद आपको वायर खराब होने की प्रोब्लम नहीं आने वाली है परसनल एक्सपीडियर परस चान नहीं है रियल उसकी आप लोग करना क्या है बस उस बंदय का नंबर गूगल पर या फोन पर जाकर डाल देना उस बंदय का असली नाम आप लोग को पता चल जाएगा तो कैसी लगया आप लोग को यह तीनों है बहुत अच्छी है कि आप जाकर एक बार जरू ट्राय क करना इन तीनों को अगर कर सको तो ठीक है तो अच्छी है कि और अच्छी लगया आप लोग को यह वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना फिर मैं एसी तरीक वीडियो जुलाने वाले हैं तब तक के लिए इस्टेडियो